आज मैं बनाने जा रही हूँ बच्चों का फैवरेट चाकलेट केक। उन्हें ये बहुत ही पसंद आता है, तो बिल्कुल सॉफ्ट और स्पंजी बनता है ये। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए और वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक कर लीजिए और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो ये मैंने लिया है सबसे पहले एक कप आटा, मैं मैदे का इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ इसमें, और आधा कप लिया है मैंने शुगर, इसे पाउडर कर लिया है। तो आधा कप लेना है, या तो आप एक ही कप से सारे मेज़रमेंट लें, या फिर ये आधा कप लिया है मैंने Coco powder. और अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस प्रकार से चम्मच से सभी ingredients को अच्छे से मिला लेना है। आप एक ही कप से या फिर एक ही कटोरी से सारे मेज़रमेंट ले सकते हैं, उसमें कोई भूल नहीं होनी हो, बिल्कुल बढ़िया केक बन जाना है। तो अब ये मैंने लिया है वन फोर्थ कप, इसमें घी का इस्तेमाल किया है, आप चाहें तो रिफाइंड ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसे अच्छे से मिक्स करेंगे जितना बन सके। और अब इसे अच्छे से मिक्स करने के लिए मैं ले रही हूँ दूध। तो दूध से इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। मैंने फुल कप नहीं लिया है, अभी थोड़ा सा कम है ये उसमें। और अब इसमें थोड़ा थोड़ा दूध डालते जाएंगे और इसे अच्छे से मिक्स करते इसका अच्छे से पेस्ट बना लेना है। ये देखिए इस प्रकार से इसे मिलाते जाएंगे। तो मैं थोड़ा थोड़ा करके दूध डाल रही हूँ ताकि ये बिल्कुल से गीला ना हो। और इस प्रकार से ये देखिए इसे मिक्स कर लेना है। और ये एक कप दूध जो है, मैंने पौना कप दूध लिया था, वो पूरा इसमें लग चुका है। और अब मैंने ये और दूध लिया है, यानी एक कप आटे का अगर आप केक बना रहे हैं तो उसमें एक कप से थोड़ा ज़्यादा ही दूध लगेगा। तो इस प्रकार से इसे मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए पेस्ट अच्छा बन चुका है और इसमें धार लगातार गिर रही है, मतलब अब हमें और इसमें दूध नहीं मिलाना है। अच्छे से ये बैटर तैयार हो चुका है। अब इसे मैं रख दूंगी एक साइड। और अब एक पॉट लेना है और इसे अच्छे से ग्रीस कर लेना है ऑयल से। तो मैंने ये इसमें ऑयल लगा दिया है सब तरफ। और अब एक लेंगे पेपर, नॉर्मल पेपर, या फिर अगर आपके पास बटर पेपर है तो आप बटर पेपर लगाइए, और यदि बटर पेपर नहीं है तो नॉर्मल पेपर लगा के उसके ऊपर फिर से थोड़ा सा ऑयल ग्रीस कर दीजिए। तो ये लीजिए, ये रेडी हो गया। और अब इस केक में हमें डालना है इनो। तो एक पाउच पूरा इसमें डाल देना है। मैंने इसमें बेकिंग पाउडर का इस्तेमाल नहीं किया है, इनो से मैं केक बना के दिखा रही हूँ। तो ये मैंने पूरा एक पाउच इसमें डाल दिया है और अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
ये देखिए, इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इस मिश्रण को पॉट में डाल देंगे और अब एक कढ़ाई लेंगे और उसमें मैंने डाल दिया है ये नमक और इसे अच्छे से फैला देंगे और इसके ऊपर एक छोटी सी प्लेट रख देंगे इस प्रकार से। और अब इसके ऊपर केक वाला पॉट इसके ऊपर इस प्रकार से रख देंगे और इसे ऊपर से कवर कर देंगे। ये मैंने इसे ढक दिया और गैस की फ्लेम सिम पे रखना है और इसे बेक कर लेना है। अब मैं इसे चेक करती हूँ कि ये बेक हुआ कि नहीं। तो ये देखिए केक जो है बन चुका है। अब मैं इसे बाहर निकाल ले रही हूँ। केक को पूरा बनने में कम से कम 30 से 35 मिनट लगे हैं और अब मैं इसे ठंडा होने के बाद अब इसे निकाल ले रही हूँ। मैंने इसे ठंडा होने के लिए छोड़ दिया था और ये देखिए ठंडा होने के बाद केक बहुत आसानी से निकल आता है। अब ये पेपर को इसमें से अलग कर देंगे और ये लीजिए केक बनके तैयार हो चुका है। देखिए कितना बढ़िया स्पंजी बना है ये। मैं आपको काट के दिखाती हूँ इसे। ये देखिए बहुत ही सॉफ्ट और स्पंजी केक बनके तैयार हुआ है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।